हनुमान जी को शंकर सुवन केसरी नंदन कहा गया है, इसका क्या तात्पर्य है? शंकर सुवन केसरी नंदन का तात्पर्य, शंकर सुवन केसरी नंदन तेज प्रताप महाजगबंदन, अर्थात हे शंकर के अवतार, हे केसरी नंदन, आपके महान पराक्रम और यश की संसार भर में वंदना होती है। श्री हनुमान जी के शंकर सुवन रुद्रावतार या रुद्र के अंश से उत्पन्न होने के संबंध में भिन्न भिन्न कथाएं मिलती हैं। आनंद रामायण के अनुसार सती साध्वी अंजना माता ने पुत्र कामना से शंकर भगवान को प्रसन्न करने के लिए उग्र तपस्या की। दीर्घकाल बीतने पर भगवान शंकर उनके तप से प्रसन्न होकर प्रकट हुए एवं उन्हें वरदान मांगने को कहा। तब अंजना ने शंकर भगवान के सदृश भोले भक्त तथा पवन के समान पराक्रमी पुत्र प्राप्ति की प्रार्थना की। तब शिवजी ने कहा, रुद्रगणों में ग्यारहवें महारुद्र तुम्हारे पुत्र होंगे। तुम हाथ फैलाकर एवं आंखें बंद कर मेरे ध्यान में खड़ी रहो। थोड़ी देर में पवन देव तुम्हारे हाथों में प्रसाद रखेंगे। उस प्रसाद के खाने से निश्चय ही रुद्र अवतार परम तेजस्वी पुत्र रत्न तुम्हें प्राप्त होगा। ऐसा कहकर शंकर जी अंतर्ध्यान हो गए। इसी बीच अयोध्या में राजा दशरथ के पुत्र कामेष्टि यज्ञ में अग्नि देवता से पायसम का प्रसाद दशरथ जी को प्राप्त हुआ, जिसका तीनों रानियों में वितरण हुआ। कैकई के हाथ से पायस अंश को सहसा एक चील ने झपट लिया और वह उसे लेकर आकाश में उड़ गई। उसी समय भागवत कृपा से भयंकर आंधी उठी। वह पायस चील के मुंह से छूटकर पवन देव द्वारा अंजनी के हाथ में गिरा। तत्क्षण अंजना ने उसे खा लिया। उस पायस से वह गर्भवती हुई एवं चैत्र शुक्ल पूर्णिमा को मंगलवार के दिन मंगल बेला में श्री हनुमान जी का जन्म हुआ, इसलिए उन्हें शंकर सुवन कहते हैं। एक अन्य कथा विनय पत्रिका के परिशिष्ट में मिलती है, जो इस प्रकार है। एक बार शिव जी ने रामचंद्र जी की स्तुति की और उनसे यह वर मांगा कि हे प्रभु, मैं दास्य भाव से आपकी सेवा करना चाहता हूँ, इसलिए कृपया मेरे इस मनोरथ को पूर्ण कीजिए। श्री रामचंद्र जी ने शिव जी के प्रेम के वशीभूत होकर तथास्तु कहा। कालांतर में शिव जी हनुमान के रूप में अवतरित होकर श्री रामचंद्र जी के प्रमुख सेवक बने। इस विषय में गोस्वामी तुलसीदास जी का मत है कि जिस शरीर के धारण करने से श्री राम के प्रेम एवं उनकी सेवा हो सके, वही शरीर आदरणीय है। ऐसा ही विचार कर श्री राम सेवा का रस लेने एवं श्री राम की अनन्य भक्ति के आनंद का अनुभव लेने भगवान शंकर रुद्र रूप में श्री राम के अनन्य सेवक हनुमान बन गए।
जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण को प्रसंग भेद से वासुदेव नंदन, नंद सुबन, गिरिधारी, देवकी नंदन, यशोदा नंदन, रास बिहारी आदि कहा जाता है, उसी प्रकार श्री हनुमान जी को शंकर सुवन, पवन तनय, केसरी नंदन, आंजनेय इत्यादि नामों से अलंकृत किया जाता है।